अगर आप वही पुराने नाश्ता खा खा कर बोर हो चुके हैं तो चलिए आज कुछ नया ट्राई करते हैं। आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आलू और gehun ke Aate से ऐसा मज़ेदार सा नाश्ता जो सबको बहुत पसंद आएगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू लिए थे, कच्चे आलू लिए थे, जिन्हें अच्छे से छील लिया। उसके बाद इन्हें मैंने ग्रेट कर लिया, घिस लिया है आलू को, आलू के मीडियम साइज़ के लच्छे बनाए हैं। और अब ये जो आलू के लच्छे थे, इन्हें मैंने बहुत अच्छे से दो तीन बार धो लिया। इनका स्टार्च बिल्कुल निकल चुका है और अब आपको इन्हें पानी में से इस तरह अच्छी तरह निचोड़ निचोड़ कर अलग रखते जाना है। और सभी आलू के लच्छों को देखिए मैंने एक बाउल में रख लिया है और इनमें बिल्कुल भी अब पानी नहीं है। अब यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह पतला पतला कट करके लिया है। पतले पतले लंबे स्लाइस इसके कट किए हैं और ये आलू के अंदर डाल दिए। दो हरी मिर्च बारीक कट करके इसके अंदर डाल दी हैं। यहाँ मैंने ली है शिमला मिर्च, इन्हें भी लंबाई में पतला पतला कट करके लिया है, ये इसके अंदर डाल दी और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब आप सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। अगर आपके बच्चे टिफ़िन में कुछ स्पेशल बहुत ही टेस्टी ले जाना चाहते हैं तो सुबह की भागदौड़ में भी आप ये नाश्ता उन्हें बनाकर उनके टिफ़िन में दे सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है और इसमें टाइम भी कम लगता है। अब यहाँ पर सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद मैंने इसके अंदर एक कप गेहूँ का आटा डाल दिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप चावल का आटा। अगर चावल का आटा ना हो तो सूजी का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। आधा चम्मच नमक डाल दिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसमें डाल देंगे दो तीन पिंच हल्दी पाउडर, ज़्यादा हल्दी ना डालें। एक चम्मच भरकर मैंने डाल दिया है पाव भाजी मसाला, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। इसमें ये जा रही है दरदरी कुटी हुई मूंगफली। मैंने टू टेबल स्पून मूंगफली को दरदरा सा कूट कर इसमें डाल दिया है। अब सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर देंगे। अगर मूंगफली ना हो तो इनके बिना भी ये नाश्ता बनाया जा सकता है, लेकिन मूंगफली डालेंगे तो और अच्छा टेस्ट आएगा। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें, फिर इसमें आप थोड़ा सा पानी डालें और इस तरह आलू को हाथों से अच्छी तरह दबाते हुए इसे मिक्स करें। फिर ज़रूरत होने पर आप थोड़ा सा पानी और डालें। एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, इसे बहुत पतला नहीं करना है। तो ये देखिए आपको इस तरह इसे तैयार करना है, इससे ज़्यादा पतला मत कीजिएगा, तो बस ऐसा ही इसे आपको रखना है। अब इस नाश्ता के साथ खाने के लिए मैं एक बहुत ही मज़ेदार सी चटनी बना रही हूँ। तो सबसे पहले गैस पर एक पैन रखें जिसमें दो चम्मच के करीब आप तेल डाल दें। जब तेल गर्म हो जाए तो आधा चम्मच जीरा डालें और यहाँ पर आप इसमें दो चम्मच चना दाल डाल दें।
और चना दाल को बहुत अच्छे से तेल में आपको भूनना है। चना दाल ये हमने भिगो कर नहीं ली है, चना दाल को बस गीले कपड़े पर अच्छे से पोंछ कर लिया है। और चना दाल को हल्का सा रोस्ट करने के बाद अब इसमें जा रही हैं तीन लहसुन की कलियाँ और इसमें हम डाल रहे हैं एक हरी मिर्च, इसे रफली कट करके लिया है। सभी चीज़ों को चना दाल के साथ में हम भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम के बीच रखना है। अब इसमें डाल दिया है मैंने एक इंच अदरक और यहाँ पर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ टमाटर। दो टमाटर को रफली कट करके डाल दिया है। साथ ही इसमें जा रही है एक शिमला मिर्च, इसे भी रफली कट करके डाला है। सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है और तेल में थोड़ा सा इन सभी चीज़ों को आपको भूनना है और टमाटर को आप सॉफ्ट होने तक इसे कुक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए अब थोड़ी देर बाद टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर दें और इसे ठंडा करें और जब ये ठंडा हो जाए तो इसे आप मिक्सी के जार के अंदर डाल दीजिए। अब इसमें आप डालें थोड़ा सा साधारण नमक और थोड़ा सा काला नमक। दोनों नमक डालने हैं, लेकिन आपको अपने स्वाद अनुसार ये नमक डालने हैं। अब यहाँ आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है, एक चौथाई चम्मच डाल दिया है साबुत ज़ीरा, दो से तीन पिंच हींग डाल दें और अब आप इसमें डाल दें नींबू का रस। तो लगभग एक डेढ़ चम्मच के करीब आप इसमें नींबू का रस डाल दीजिए और अब आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल दें और बस अब आप चटनी को पीसकर तैयार करें। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार सी ये चटनी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर देखिए हमने इस चटनी को बनाकर तैयार कर लिया है और इसी तरह का इसे रखना है, बहुत ज़्यादा पतली ये चटनी नहीं होनी चाहिए। इस चटनी को आप बनाकर फ्रिज में स्टोर करके रख लीजिए और पाँच छः दिन तक आप इसे खा सकते हैं। अब नाश्ता बनाने के लिए गैस पर पैन रखा है जिसे लो फ्लेम पर गर्म कर लिया और इसमें थोड़ा सा तेल डालकर इसे स्प्रेड कर दिया है। अब जो कच्चे आलू और गेहूं के आटे का हमने मिश्रण तैयार करके रखा था वो हमने एक लैडल भर के इसके अंदर डाला है और इसे इस तरीके से इसमें स्प्रेड कर दिया है। इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है और साइज़ भी मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया है। लगभग डेढ़ मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर सिकने दें और जब ये ऊपर से ड्राई लगने लगे कि ये मतलब ऊपर गीला नहीं है, सूख चुका है, तब आप इसे थोड़ा सा दबा दबा कर और सेक लीजिए और उसके बाद आप इसे पलट दीजिए और पलट कर अब आपको करना क्या है, इस समय आपको फ्लेम एकदम लो कर देना है। और अब जो मैंने चटनी बनाई थी वो इसके ऊपर लगा दी है। अगर आपने ये चटनी नहीं बनाई है तो आप इसके ऊपर टमाटो सॉस भी लगा सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने इसके ऊपर चीज़ डाल दिया है और चीज़ को मैंने ग्रेट करके लिया है और इसके ऊपर हम डाल रहे हैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और यहाँ पर इसके ऊपर जा रहा है थोड़ा सा धनिया पत्ता। और बस अब आपको करना क्या है, इसे ढक कर लो फ्लेम पर सिकने देना है। लो फ्लेम पर सिकेगा तो अच्छे से सिकेगा दूसरी तरफ से और चीज़ भी अच्छा मेल्ट होगा।
तो अब यहाँ पर लगभग दो मिनट बाद मैं इसे निकाल लेती हूँ क्योंकि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है और दूसरी तरफ से ये अच्छी तरह सिक चुका है। तो बस अब हम इसे गर्मा-गर्म सर्व करते हैं। इसे आप अपनी मनचाही शेप में कट कर सकते हैं। ये नाश्ता दिखने में और खाने में दोनों में ही बहुत ही मज़ेदार है। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में बनाकर उन्हें देंगे ना तो सच मानिए बच्चे सारा टिफ़िन ख़त्म करके ही घर आएंगे। इस रेसिपी के आगे बच्चे मार्केट का पिज़्ज़ा बर्गर बिल्कुल भूल जाएंगे। और इस चटनी के साथ तो बात ही क्या, ये बहुत ही मज़ेदार लगता है। रेसिपी पसंद आई तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।